Singh ji हैं, प्रोड्यूसर शैलेंद्र नागपाल जी हैं, रंजीत सिंह जी हैं, क्या कहना चाहिए जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर की है?
प्रोड्यूसर इसमें नागपाल जी हैं, शरण सिंह जी हैं और बहुत अच्छी कॉन्सेप्ट इन लोगों ने चूज़ किया है और बनाने का इन्होंने फैसला लिया है। इस फिल्म बन भी रही है, बहुत ही प्यारी फिल्म बन रही है। और डायरेक्टर के बारे में हम क्या कहेंगे, डायरेक्टर तो उनके साथ मैंने 4-5 फिल्में किया है। बहुत ही बारीकियों पे ध्यान देते हैं, एक एक चीज़ पे, मतलब पूरा वो जब तक वो ओके ना हो जाए तब तक करते हैं काम उस पर। तो आनंद सिंह बहुत टैलेंटेड डायरेक्टर हैं और छोटे भाई समान भी हैं, तो बड़ा मज़ा आता है उनके साथ हम लोग सेट पे। और जो चीज़ उनको चाहिए, जो उनके माइंड में क्लियर है नहीं मेरा सिनेमा का सीन ऐसा होना चाहिए, वो कराते हैं। भले उसके लिए टेक हो रिटेक हो कोई मतलब नहीं है, घबराते नहीं हैं, बड़े शांत ढंग से और चीज़ों से नहीं हमको इस चीज़ चाहिए चाहिए, तो बहुत टैलेंटेड डायरेक्टर है।
फिल्म के हीरो हीरोइन की बात की जाए, एक नई जोड़ी, फ्रेश जोड़ी Bhojpuri सिनेमा को मिलने जा रही है।
नहीं बिल्कुल, बिमल पांडे इसके हीरो हैं और मैं यही कहूँगा कि उनका उज्जवल भविष्य है, बहुत मेहनत करते हैं और मतलब चीज़ों को समझने के लिए बैठते हैं सबके साथ उस पर डिस्कस भी करते हैं कि इसको कैसे क्या किया जाए। और बिमल पांडे हमें पूरा उम्मीद है कि आने वाले स्टार हैं और हम लोग देखना भी चाहेंगे कि वो स्टार, क्योंकि उनके सब मेहनती लड़का अगर इस तरह से हीरो बन रहा है तो अच्छा भी लगेगा। दूसरी बात है हीरोइन की, तो हीरोइन मनी भट्टाचार्य जी हैं, जो आपने लाखों फिल्में देखी हैं उनकी, लाखों तो सॉरी पचासों फिल्में आपने देखी है उनकी, कमाल के एक्टर हैं। मतलब बेसिकली उनका लैंग्वेज नहीं है Bhojpuri, लेकिन वो Bhojpuri इतनी प्यारी बोलती हैं और एक मंद बुद्धि, मंद कह सकते बुद्धि लड़की का वो कैरेक्टर कर रही हैं। ऐसा लगता है कि उस कैरेक्टर को जी गई हैं उसमें। मतलब मैं उनके बड़े भाई का रोल कर रहा हूँ और मैं उनका जब एक्ट देखता हूँ तो कभी कभी मैं देखते रह जाता हूँ, यार क्या कर रही है। तो फिल्म बहुत ही अच्छी बन रही है नो डाउट। और आर्टिस्ट बड़े मजे हुए लोग इसमें हैं, अनूप अरोड़ा जी हैं, सोनिया मिश्रा हैं, नीलम तिवारी थी,
नीलम पांडे,
नीलम पांडे, उसके बाद क्या नाम प्रमांशु सिंह करके एक हीरोइन है, पलक तिवारी हैं, मतलब बहुत सारे तमाम लोग हैं, शिवा शर्मा जी हैं, काफ़ी तमाम एक्टर हैं इसमें और सिनेमा बहुत ही प्यारा बन रहा है।
बस जी भैया, पलक तिवारी की बात की जाए जो है काफ़ी फिल्में कर चुके हैं, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, पलक तिवारी एक पुरानी सीनियर एक्टर हैं और हम लोग जब इस शुरुआत में हम लोग जब फिल्में बनाते थे करते थे तब से हम लोग के साथ में जुड़ी हुई हैं और हमारे साथ 3-4 फिल्में की भी हैं। तो एक सुलझी हुई मझी हुई आर्टिस्ट हैं और बढ़िया परफॉर्म करती हैं और हम उम्मीद करेंगे कि आगे भी ऐसे ही उनका चलता रहा सिलसिला।
लगन पत्रिका को लेकर दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे, किस जोनर की फिल्म बन रही है, किस तरह के ऑडियंस को पसंद आने वाली?
लगन पत्रिका के बारे में हम यही कहेंगे कि Bhojpuri फिल्मों में मोस्टली पहले मारपीट की फिल्में होती थीं, 8-10 एक्शन होता था, 10-12 गाने होते थे, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है। और ये पारिवारिक फिल्म है। एक भाई जो है अपनी बहन को लेकर चिंतित है कि मेरी बहन मंदबुद्धि है तो इसका क्या होगा। तो इतनी अच्छी स्टोरी है ये कि हमारे जो दर्शक हैं जब एक बार बैठेंगे इसको देखने तो ख़त्म होने तक फिल्म को ज़रूर देखेंगे। बहुत सारे इसके अंदर मैसेज भी हैं और हम ये कहेंगे कि सेटेलाइट के लिए, सिनेमा हॉल के लिए, ये हर जगह सिनेमा सेट बैठेगी।
जी भैया, बात की जाए आपकी आने वाली फिल्में, बैक टू बैक आप फिल्में कर रहे हैं, अलग अलग तरह के किरदार निभा रहे हैं, तो कौन कौन फिल्मों की रिसेंटली आपने शूटिंग किया और कौन कौन फिल्में आपकी रिलीज पे हैं और आने वाली फिल्में कौन कौन सी होंगी?
रिलीज़ पे तो मेरी करीब मुझे लगता है कि 10-12 फिल्में हैं। और उसके बाद जो है अभी मैं शूटिंग कंप्लीट किया परशुराम फिल्म का, जिसके डायरेक्टर राजू प्रसाद जी थे, हीरो यश मिश्रा जी थे, और अभी ये चल ही रहा है। उसके बाद यहाँ से फिर मैं जाऊँगा देवरिया, एक फिल्म है। तो कंटिन्यू फिल्में हैं और रिलीज़ पे मतलब समझिए कि अब लाइन से सब फिल्में रिलीज़ हो रही हैं, क्योंकि कोरोना के बाद थोड़ा सा सारी चीज़ें रुकी हुई थी, लेकिन अब कोरोना बाद सब चालू हो गया तो सब लोग अपने अपने रिलीजिंग पे लगे हैं। और हमें लगता है कि 2-3 महीने के अंदर मेरी करीब काफ़ी फिल्में लोगों को देखने को मिलेंगी, और थिएटर में भी और उसके बाद सेटेलाइट पे जो चल रहा तो चल ही रहा है। एक फिल्म मेरी अभी जल्दी रिलीज पे है, फिल्म शूटिंग कंप्लीट हुई, पोस्ट प्रोडक्शन चल रहा है। फिल्म का नाम था अरे क्या नाम है उनका, खेसारी जी उसके हीरो हैं और हाँ अपराधी है, और उसके बाद उसके डायरेक्टर हैं अपने शेखर शर्मा जी।
अपराधी।
और बहुत सारे प्रमोद प्रेमी के साथ 2-3 फिल्में हैं, और भी कितने लोगों के साथ हैं, इनके साथ है अपना रितेश पांडे के साथ है। तो फिल्में आप लोगों को देखने को मिलेंगी बहुत सारी मेरी।
जी। बात करें भैया, मिलन एक फिल्म आपने किया था, अभी उसका पोस्ट प्रोडक्शन कंप्लीट हो रहा है, रिलीज के लिए तैयार की जा रही है। मिलन को फिल्म लेके क्या कहना चाहेंगे?
और मिलन भी इसी टाइप की फिल्म थी। मिलन पारिवारिक फिल्म है वो भी, और उसके भी डायरेक्टर आनंद सिंह जी ही हैं, और वो भी एक खूबसूरत फिल्म है। जब भी लोगों के बीच में आएगी, लोग देखेंगे तो उसको 100% पसंद करेंगे, क्योंकि मनी जी ही उसमें हीरोइन थी। तो पारिवारिक फिल्में जानते ही आप, मतलब हर आदमी को पसंद आजकल आ रहा है, तो वो भी जब आएगा तो फिल्म धमाल ही मचाएगा।
तो अगर मिलन की बात की जाए, लगन पत्रिका की बात की जाए, आनंद सिंह जी जिसे आप तारीफ कर रहे हैं, तो कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में आनंद सिंह जी जब एक डायरेक्टर का नाम आएगा तो वो उनकी फिल्मों की छवि होगी कि भाई ये इसी कैटेगरी की फिल्में बनाते हैं।
नहीं, जैसे आपने मुझसे पूछा कि आपको विलन और पॉजिटिव करने में कैसा हो रहा है। तो डायरेक्टर की कोई करियर नहीं होती है, क्योंकि वो जो सब्जेक्ट उनके पास आए उसको निकालते हैं। तो हम तो यही चाहेंगे एक छवि ये ना बने कि नहीं वो इसी टाइप फिल्में बनाते हैं। वो हरफन मौला काम करते हैं, बड़ा अच्छा काम करते हैं। उन्होंने एक्शन फिल्में भी बनाई है, पारिवारिक फिल्में भी बनाई है, और डायरेक्टर हैं तो हर टाइप के, हर जॉनर की फिल्में वो बनाएंगे और सबका दिल जीतेंगे।
जी, मिलन के हीरो के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
आप मिलन के हीरो के बारे में बस यही कहूँगा कि उनकी पहली फिल्म थी एज ए हीरो, और वो एक्चुअली ऑफिसर हैं, पुलिस ऑफिसर हैं। उसके बाद उन्होंने फिल्म किया है और अच्छा किया उन्होंने, और हम उम्मीद करते हैं कि आगे उनका भी भविष्य अच्छा हो।
जी, अपने फैंस और ऑडियंस क्या कहना चाहेंगे?
फैंस ऑडियंस को यही कहूँगा कि आप लोग प्लीज़, हम लोग बड़ी मेहनत से सिनेमा बनाते हैं, बड़ा उस पर मेहनत करते हैं, तो आप लोग उन सिनेमा को देखिए, प्यार दीजिए। और सिनेमा हॉल्स चालू हो रहे हैं, आप लोग सिनेमा हॉल में जाइए, क्योंकि सिनेमा हॉल और टीवी का दोनों का अलग ही जॉनर है। सिनेमा हॉल में जो चीज़ हमको समझ में आती है वो टीवी पे समझ नहीं आती, क्योंकि टीवी पे देखिए आप एक साथ में फिल्में नहीं देख पाते हैं, ब्रेक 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 करके देखते हैं। नहीं, सिनेमा हॉल में आप जाते हैं तो एक बार पूरी फिल्म देख के निकलते हैं, तो आपको समझ में भी आती है ये फिल्म क्या है। तो आप लोग प्लीज़ सिनेमा को देखें, प्यार दें। और आप सारे दर्शकों को हम फिर से एक बार बोलेंगे कि दिवाली और छठ की बहुत सारी बधाइयाँ।
बालेश्वर जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
नमस्ते, प्रणाम। और जितना भी इस चैनल को दर्शक देख रहे हैं सबको मेरी तरफ से प्रणाम। छठी आ रही है उसके लिए बहुत सारी बधाई, दिवाली आ रही है उसके लिए बहुत सारी बधाई।
भैया बात करें, आज जिस फिल्म में सेट पे हैं, क्या कहना चाहेंगे? एक अलग रंग रूंग आपका नजर आ रहा है, दूल्हे की तरह आप ही सजे हुए लगता है, आप किसी बारात में शामिल हुए हैं ऐसा लग रहा है।
बहुत ही खूबसूरत फिल्म है प्रेम पत्रिका, जो इसके डायरेक्टर हैं आनंद सिंह। और बहुत ही मतलब इतना खूबसूरत फिल्म है कि हमें करने में कुछ मतलब शूट करने में हमें मज़ा आ रहा है। आप टाइटल इतना प्यारा है कि आप समझ सकते हैं उस टाइटल से रिलेटेड कहीं न कहीं कहानी भी है। और मैं इसमें पॉजिटिव कर रहा हूँ। आनंद सिंह के साथ पहले भी मैंने एक फिल्म में पॉजिटिव किया है, और एक ऐसी लड़की का भाई का रोल कर रहा हूँ जो थोड़ी सी मंदबुद्धि है। अब उसी के इर्द गिर्द कहानी है और उसी को लेके ताना बुना सारा बुना गया है।
जी, तो आप निगेटिव हार्डकोर विलेन करते हैं, पॉजिटिव कर रहे हैं, तो पॉजिटिव और निगेटिव रोल करने में कितना मैनेज करना पड़ता है कि कहीं खलनायक तो बाहर नहीं आता है करके?
हाँ नहीं, अब बेसिकली हमने काफ़ी फिल्मों में पॉजिटिव किया है, तो इसलिए कोई टेंशन तो नहीं होता है, क्योंकि एक्टर है, एक्टर तो हर जिस सांचे में ढाला जाए उसमें एक्टर ढल जाता है। तो लेकिन ये है कि विलन करते करते हमने इतना विलन कर लिया, 160-70 फिल्में हो गई, तो विलन के लिए कुछ और एक्स्ट्रा नहीं बचा। लेकिन पॉजिटिव जब करना जाओ तो थोड़ा सा मज़ा आता है, क्योंकि पॉजिटिव में हर टाइप का कैरेक्टर आता है। विलन में एक एक ही कैरेक्टर जाता है कि नहीं ये विलन है तो इस तरह से जाएगा, नहीं पॉजिटिव में बहुत टाइप के कैरेक्टर होते हैं। कभी भाई आदमी बनता है, कभी बाप बनता है, कभी चाचा बनता है, तो बहुत टाइप के इसमें वेरिएशन मिलता है करने में, तो मज़ा आ रहा है नो डाउट।
फिल्म के बात की जाए, डायरेक्टर जो हैं आनंद सिंह जी, producer।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.